आज की जो कक्षा है वो वर्ग नाइन्थ के लिए है। परसों कुछ बच्चों ने पूछा था कि यह क्लास सिर्फ टेंथ के लिए ही क्यों, तो मैंने <laughs> बताया कि नाइन्थ के लिए भी क्लास जल्दी शुरू होगा। तो आज नाइन्थ के लिए क्लास, और नाइन्थ के जितने भी बच्चे हैं आपके लिए गुड न्यूज़ है कि सप्ताह के अंतिम दो दिन आप लोगों को मैं पढ़ाऊँगा, जिसकी घोषणा करने के लिए आज मैं लाइव आया हूँ। और इस घोषणा के क्रम में ही मैं आप लोगों को भूगोल की कक्षा में ले चलूँगा और भूगोल की पाठ्यपुस्तक से पहला जो अध्याय है भारत स्थिति और विस्तार, इसी को जानेंगे। तो बच्चों, जितने भी नाइन्थ में पढ़ने वाले बच्चे हैं जो इस वर्ष आठवीं पास करके नौवीं में गए हैं, या नौवीं में के बच्चे हैं जिनकी परीक्षाएं अभी नहीं हुई है, वो भी जुड़ सकते हैं। तो जल्दी से शेयर कर लीजिए अपने दोस्तों के साथ इस लाइव सेशन को, ताकि आप कुछ सीख पाएँ। मैं रवि रोशन कुमार, Ravi Sir की पाठशाला के इस फेसबुक पेज के माध्यम से आप सभी का स्वागत करता हूं। और इस लाइव सेशन में भूगोल, जो आपके पास जो किताब है भारत भूमि और लोग, उस किताब के पहले चैप्टर भारत स्थिति और विस्तार, इसका हम लोग आज अध्ययन करेंगे। इसी विषय पर आज चर्चा होगी। तो आप सब में, सभी बच्चों में से अधिकांश बच्चे बच्चे जो हैं वो स्मार्टफोन उनके पास होगा, और नहीं भी है तो अपने घर में जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनके स्मार्टफोन से जल्दी से जुड़ जाइए। मैं अभी दो मिनट का समय लूँगा आप लोगों को जोड़ने में, ताकि उसके बाद शुरू कर सकूं। तो जल्दी से नाइन्थ के बच्चे जुड़ जाएं। जितने भी हमारे जानने पहचानने वाले बच्चे हैं वो तो जुड़े ही हैं, बल्कि मुझे सबसे अच्छी बात ये लग रही है कि हमारे इस पेज पर वैसे बच्चे भी जुड़ रहे हैं जो जिनका मुझसे फेस टू फेस कभी आमना सामना नहीं हुआ, लेकिन वो भी हमारी आ, मैं पूरा प्रयास करता रहता हूँ आप लोगों के लिए कि आप लोग का जो क्लास है बाधित ना हो। तो जल्दी से टॉपिक पे आ जाते हैं अब, क्योंकि पाँच मिनट हो चुके हैं, एक बज के पाँच मिनट, और पाँच मिनट ज़्यादा इंट्रो देने का मतलब है कि सेशन को लंबा खींचना। तो भारत भूमि और लोग भूगोल की इस पहली कक्षा में नवीं के सभी बच्चों का मैं फिर से स्वागत करता हूं। अध्याय एक, भारत स्थिति और विस्तार। तो भारत का नक्शा आप सभी को याद होगा, भारत का नक्शा किस तरह का है। भारत का जो मानचित्र है वो आप लोगों ने खरीद भी लिया होगा, और आपने पिछले कई कक्षाओं में, मुझे लगता है कि आप पाँचवीं कक्षा कक्षा से लेकर के और आठवीं कक्षा तक में भारत के मानचित्रों का कई बार अवलोकन किया होगा, देखा होगा। ये और बात है कि आपने उसे ध्यान से रीड नहीं किया होगा, लेकिन भारत का मानचित्र आप सबके जहन में होगा।
मैं इस सेशन के तुरंत बाद आप लोगों को इस कमेंट बॉक्स में भारत का मानचित्र डाल दूंगा, वहां से आप उसको देख लेना, या नहीं तो आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो। भारत का जो स्थिति विस्तार नाम का जो पहला चैप्टर है, इसमें कुछ जानकारियां जो है बहुत महत्वपूर्ण है। सिर्फ वो जानकारियां Class-9 के लिए ही आपको काम आएगा ऐसी बात नहीं है, प्रतियोगिता परीक्षाओं में भी ऐसे प्रश्न जो हैं वो आते हैं। तो चलिए पाठ्य पुस्तक में दिए गए बातों को हम पढ़ते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आ, मुझे पुस्तक देखकर पढ़ाने की आदत नहीं है, क्योंकि मैं आप लोगों को पढ़ाने से पहले जितना सेशन पढ़ाता हूँ उससे पहले, जैसे अगर पंद्रह मिनट पढ़ाना है तो मैं डेढ़ घंटे दो घंटे उसके लिए तैयारी करता हूँ। और लगातार दस वर्षों से नौवीं और दसवीं के बच्चों को पढ़ाने का जो अनुभव प्राप्त हुआ है वो मेरे साथ होता है। तो मैं आपको जो बताऊंगा उसमें तथ्य होंगे और उन तथ्यों पर पूरा भरोसा किया जा सकता है, इसलिए आप नोटबुक निकाल करके फटाफट उसको नोट करते जाइए। तो भारत, जिसकी राजधानी नई दिल्ली है, वर्तमान में भारत में अट्ठाईस राज्य हो गए हैं, पहले उनतीस राज्य थे, लेकिन जम्मू कश्मीर को जब से केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा मिला है तब से भारत में अट्ठाईस राज्य हो गए हैं, जबकि वहीं केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या बढ़कर नौ हो गई थी। लेकिन हाल में एक नई खबर आई है कि दमन द्वीप और दादर नगर हवेली को एक कर दिया गया, तो फिर से जो है आपके केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या हो गई है आठ। तो आपके प्रश्न होंगे भारत के सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के नाम लिखें, तो ये कर लेंगे एक, चूँकि ये मानचित्र कार्य है इसलिए मैं पहले ही बता दिया हूँ आप लोगों को कि भारत स्थिति और विस्तार का पहला प्रश्न आपके सामने यही होगा कि भारत के सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के नाम और उनकी राजधानियों को मानचित्र में ढूंढें। अगर मानचित्र नहीं है, अगर आपको याद है भारत के राज्य राजधानी के नाम, तो उसे आप अपने नोटबुक में लिखेंगे। ठीक है, आगे जब बढ़ेंगे तो हम भारत के ग्लोब पर भारत की क्या स्थिति है, यानी एक मानचित्र जो होता है और ग्लोब दो अलग अलग चीज़ें हैं। मानचित्र जो फ्लैट सतह है जिस पे आप देखते हैं, ग्लोब जो एक थ्री डी मॉडल होता है, पृथ्वी का एक नमूना होता है, उस पर आप देखोगे कुछ काल्पनिक रेखाएं खींची होती है। उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से मिलाने वाली जो रेखाएं हैं वो देशांतर रेखाएं हैं। मध्याह्न रेखा के यानी जीरो डिग्री जो विषुवत रेखा है उसके दोनों तरफ जो समानांतर रेखाएं खींची गई हैं वो अक्षांश रेखाएं हैं। तो ये अक्षांश देश, देशांतर रेखाएं और अक्षांश रेखाएं ये जो मिलती है ना, उस, उससे उससे ग्रिड का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? ग्रिड का। और किसी भी जगह का अगर हम भौगोलिक स्थिति का पता लगाएं, आप देखिए किसी भी जगह को का एड्रेस अगर हम भौगोलिक दृष्टि से देखें तो वहाँ उसका एड्रेस क्या होगा, वो अक्षांश और देशांतर, विस्तार, उसका विस्तार, भौगोलिक विस्तार। तो भारत का जो भौगोलिक विस्तार है वो ग्लोब पर कितना डिग्री कितना मिनट से है और कितना डिग्री से कितना मिनट है, ध्यान से सुनिएगा, जो लोग देख रहे हैं ध्यान से नोट कर लें। आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश। एक और बात बताना मैं चाह रहा हूँ कि पृथ्वी जो है पृथ्वी क्या है, एक गोल आकृति है पृथ्वी की, और इसमें अगर हम विषुवत रेखा के पास से अगर पृथ्वी को अलग करें तो ये दो गोला में बदलता है, दो अर्ध गोला में, सॉरी दो अर्ध गोला में। तो उत्तर उत्तर का जो अर्ध गोला है उसे हम उत्तरी गोलार्ध कहते हैं, दक्षिणी का जो अर्ध गोला है वो दक्षिणी गोलार्ध है। तो विषुवत रेखा जो जीरो डिग्री पर खींची गई है उसके उत्तर में जो भी देश होंगे वो उत्तरी गोलार्ध में माने जाएंगे, और उसके दक्षिण में जो भी देश होंगे वो दक्षिणी गोलार्ध में। तो हमारा जो देश भारतवर्ष है वो पूर्णतः उत्तरी गोलार्ध में है। तो इतना दिमाग में रहेगा ही कि अक्षांश रेखाएं जो भी होंगी वो क्या होंगी, उत्तरी अक्षांश। तो आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट का जो होगा वो क्या होगा, उत्तरी अक्षांश। उसी प्रकार देशांतर रेखाएं हैं अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट। ध्यान से सुन लीजिए, अड़सठ डिग्री सात मिनट से पंचानवे डिग्री सॉरी संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट क्या होगा, पूर्वी देशांतर। फिर से एक बार इस आंकड़ों को नोट कर लीजिए, आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश, और और क्या है, अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर। मुझे लगता है आप नोट कर लिए होंगे। ये इसका विस्तार है। अब हम इसके क्षेत्रफल की बात करेंगे। भारत का क्षेत्रफल कितना है, आप अपने किताब में देखेंगे लिखा होगा बत्तीस दशमलव आठ वर्ग किलोमीटर, बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर। इसका एग्जैक्ट लिख लीजिए, बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ, यानी three two eight seven two six three, बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। क्षेत्रफल किसमें होता है, वर्ग किलोमीटर में। तो बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर हमारे भारत का संपूर्ण क्षेत्रफल है। ठीक है, इसी क्रम में हम देखेंगे, हम इस बात को जानने का प्रयास करेंगे कि भारत के कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जो समुद्री सीमा को टच करते हैं, भारत के कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं को टच करते हैं, भारत के कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जो स्थलीय सीमा है सिर्फ, जिसका कोई समुद्री सीमा नहीं है, भारत के कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जो कर्क रेखा से होकर गुजरते हैं। अब चर्चा हुआ कर्क रेखा का। मैं इसलिए आपको मैं बहुत सारी चीज़ों को डिफाइन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि आपने सिक्स में पढ़ा है। अक्षांश रेखा अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप छठी क्लास का जो है हमारी दुनिया नाम की किताब उठ के देखो, वहाँ आपको अक्षांश देशांतर मिल जाएगा। छठी कक्षा में आपने अक्षांश देशांतर पढ़ा है जी, छठी कक्षा में जो अक्षांश देशांतर की पुस्तक आपने पढ़ी है, उस आ, हमारी दुनिया नाम की जो भूगोल की पुस्तक आपने पढ़ी है, उसमें अक्षांश देशांतर बहुत विस्तार समझाया गया। उसमें कर्क रेखा के बारे में बताया गया है, उसमें मकर रेखा के बारे में बताया गया है, उसमें उष्णकटिबंधीय जो पट्टी है उसके बारे में बताया गया है, उसमें समशीतोष्ण पट्टी के बारे में बताया गया है, उसमें ध्रुव के बारे में बताया गया है। तमाम जानकारियाँ कक्षा छः में आप प्राप्त कर चुके हैं। अब चूंकि जब आप नाइन्थ में हैं तो मैंने पहले भी बताया कि जब आप, आप हाई स्कूल में आ गए हैं, बहुत बातें आपको विस्तार से बताने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। कुछ चीज़ें मैं जैसे ही कहूँगा आप तुरंत कहेंगे जी सर मुझे पता है। जैसे मैं अक्षांश का बहुत सारे बच्चों ने तुरंत पकड़ लिया होगा सर ने अक्षांश की बात की है। तो साढ़े तेईस डिग्री जो उत्तरी अक्षांश रेखा है ना, उसे हम कर्क रेखा के नाम से जानते हैं। किस रेखा के नाम जानते हैं?
कर्क रेखा, ओके, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा। कर्क रेखा से जो है वो भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कितने राज्यों से होकर गुजरती है? आठ राज्यों से। वे आठ राज्य कौन कौन से हैं बाबू? वे आठ राज्य हैं गुजरात, नोट कर लीजिए आराम से, कॉपी में नोट कीजिए, मैं बारी बारी से इसको दो बार तीन बार दोहराऊंगा। भारत में जो कर्क रेखा है वो भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है और वे आठ राज्य इस प्रकार हैं: गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। आठ राज्य हो गए ना। देखो, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। क्लियर है? फिर से बता दूं, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ये आठ राज्य ऐसे राज्य हैं जहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कर्क रेखा गुजरती है। ये एक प्रश्न होगा। मैंने पहले बताया कि सिर्फ नाइन्थ के लिए नहीं, बल्कि जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के जो बच्चे हैं, जो प्रतिभागी हैं, वो अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो वो भी इसको याद कर लें। मैंने अभी अभी दो तीन महत्वपूर्ण बातों पर चर्चा कर ली है, जिसमें मैंने भारत का क्षेत्रफल बताया, भारत के अक्षांश देशांतर रेखाओं के बारे में बताया और भारत के कौन-कौन से राज्य जो, जो हैं जहाँ से कर्क रेखा गुजरती है। अब एक और महत्वपूर्ण आंकड़ा आप लोगों के समक्ष में देने जा रहा हूं, वो है कि भारत के नौ राज्य ऐसे हैं जो समुद्री सीमा को टच करते हैं, यानी भारत के समुद्री सीमा को टच करने वाले जो राज्य हैं जिनकी सीमा समुद्र, समुद्र से सटती है, वैसे राज्यों की सूची भी आप जरूर नोट कर लें। तो इस सूची इस प्रकार है: गुजरात, लिखिए गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। हो गए ना? फिर से देखिए, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल। हो गए ना? ये नौ राज्य हैं जो समुद्र से सटे हुए हैं। अब हमारे भारत के दोनों ओर, दोनों ओर नहीं तीनों ओर समुद्र है और यही वजह है कि भारत को सब कंटिनेंट यानी सब कॉन्टिनेंट यानी उपमहाद्वीप का भी दर्जा दिया जाता है। भारत एकमात्र ऐसा देश है, आप लोग ध्यान से सुनिएगा, भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसके नाम पर एक महासागर का नाम भी है। कौन सा महासागर है? हम्म, इंडियन ओशियन, हिंद महासागर। हिंद महासागर यानी इंडियन ओशियन जो है ना, वो भारत देश के नाम पर ही उसका नाम पड़ा है। और हिंद महासागर इतना विशाल है कि उसको भारत के दोनों तरफ उसको दो अलग अलग सागर में बांट करके पढ़ते हैं। भारत के पश्चिम में जाओगे ना, वहाँ अरब सागर है, भारत के पूरब में बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी है, और इन्हीं दोनों सागरों में हमारे दो अलग अलग राज्य भी हैं, दो केंद्र शासित राज्य। एक अरब सागर में जब आप जाओगे तो अरब सागर में आप देखोगे लक्षद्वीप है, बंगाल की खाड़ी में जाओगे आप तो वहाँ आपको अंडमान निकोबार द्वीप समूह दिखेगा। अब सभी राज्य की राजधानी वाला प्रश्न दिया हूँ, उसको नोट कर लेना, वहाँ इस दोनों राज्य का भी चर्चा होगा। मैं अभी बता देता हूँ। लक्षद्वीप की राजधानी होगी, अच्छा बता रहे हो तुम लोग, लक्षद्वीप की राजधानी है कवारत्ती और अंडमान निकोबार की पोर्ट ब्लेयर। वेरी गुड। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि भारत के बारे में हम, उसकी स्थिति के बारे में हम धीरे धीरे बहुत सारी बातों को जान रहे हैं। तो अब और आगे बढ़ते हैं, हमारे सीमा से सटे हुए मिल गए। अब हम देखेंगे कि भारत की सीमा कितनी लंबी है, है ना। तो भारत की सीमा देख लेते हैं कितनी लंबी है। भारत की जो स्थलीय सीमा, ध्यान दीजिएगा, ध्यान से सुनिए, कुछ चीज़ें ऐसी जिसमें अगर आप कंफ्यूज होंगे तो फिर नहीं सीख पाएंगे। कुछ चीज़ें ऐसी है जिसको बहुत ध्यान से सुनना है। जैसे भारत की दो तरह की सीमाएं होंगी, एक स्थलीय सीमा और दूसरा समुद्री सीमा। एग्जैक्टली तो जो समुद्री सीमा है ना, वो पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर है। कितना है? पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर। और जो स्थलीय सीमा है, गुजरात के ऊपरी हिस्से से सटते हुए और पूरा मिजोरम, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल तक का जो इलाका है, उसकी कुल लंबाई है पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर। ये सारे आंकड़े तथ्य जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा परखे हुए हैं, बहुत महत्वपूर्ण हैं। ये इसमें कहीं कोई अंतर नहीं होगा, एक किलोमीटर का भी अंतर नहीं होगा। पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर की जो है स्थलीय सीमा है, पचहत्तर सौ सोलह हमारी जलीय सीमा है। दोनों को जोड़ लीजिए, ये संपूर्ण हमारा जो है भारत का जो चारों तरफ से जो है परिधि जिसको हम कह सकते हैं, जो भारत की जो चारों तरफ की जो सीमा का जो कुल लंबाई है वो होगा पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर प्लस पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर। ओके, आप सब बीच बीच में प्रश्न पूछ सकते हैं, ऐसा नहीं है कि मैं आप लोगों के प्रश्न का उत्तर नहीं दूंगा। आप प्रश्न जैसे ही करेंगे, जैसे ही आप कमेंट बॉक्स में कुछ भी लिखेंगे, मुझे तुरंत पता चल जाएगा, ठीक है ना। तो आप कमेंट बॉक्स में प्रश्न भी पूछिए। अगर आप अभिभावक हैं, अगर आप शिक्षक हैं, आप अगर आप प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी करने वाले प्रतिभागी हैं, डजेंट मैटर, ये मायने नहीं रखता। आप अगर इस पढ़ाए गए विषयों में से अगर कुछ प्रश्न पूछना चाहते हैं, मेरे द्वारा दिए गए आंकड़ों पर अगर कोई आपत्ति है या आपके जो आंकड़े हैं उससे अगर मेल नहीं खा रहे हैं, तो आप उसको ज़रूर रखिए इस मंच पर। हो सकता है कि मैं आपको उसमें सेटिस्फाई कर दूं, कुछ ऐसे प्रश्न हैं जिसका उत्तर मैं आपको बता पाऊँ, तो उसके लिए बेझिझक आप कमेंट कीजिए ताकि मैं आपका उत्तर यहाँ से दे पाऊँ।
तो इसी के साथ आज की कक्षा को यहीं समाप्त करता हूँ। आपसे फिर मिलते हैं कल दोपहर एक बजे से Facebook LIVE पर। ध्यान रखिएगा, फेसबुक पेज का नाम है Ravi Sir की पाठशाला, और आप वहां अगर मिस कर जाते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल सेम नाम है Ravi Sir की पाठशाला, यहां आकर आप उसको फिर से देख सकते हैं। तब तक के लिए आप लोग स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। नमस्कार।